Hello students, welcome back to physics class. बच्चे आज हम यहाँ पे BSc fourth semester second year का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। पेपर मेंशन कर देती हूँ मैं कि paper 2 ही करवा रही हूँ क्योंकि पेपर 1 इजी है, I think आप वो कर सकते हो। तो हम अब जो डिस्कस करेंगे वो paper 2 ही करेंगे। अगर इन केस आपको पेपर 1 के टॉपिक्स भी चाहिए तो अगर मेरे को लगता है कि वो ईजी है, आप लोग कर लोगे, है ना। अगर फिर भी नहीं हो पाता है तो आप मेरे को टॉपिक्स कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दीजिए, या फिर जो आपका ग्रुप बना हुआ है जो मेरे वाला है आप उसमें भी मैसेज कर सकते हैं मुझे, ठीक है। अ, तो आप वहाँ पे बता दीजिए मुझे कि आपको इन इन टॉपिक्स में स्टैटिस्टिक्स वाले में स्टैटिस्टिकल physics में दिक्कत आ रही है, मैं वो टॉपिक्स करवा दूँगी। अभी फ़िलहाल मुझे ये लगता है कि optics थोड़ी सी टिपिकल हो जाती है, आपको उसके नोट्स प्रॉपर चाहिए होंगे तो मैं नोट्स उसमें से प्रोवाइड करवा देती हूँ आपको, ठीक है। आज जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, हमने लास्ट टॉपिक जो किया था वो आपका need of extended source किया था हमने, और कलर्स किए थे इन द थिन फिल्म के अंदर, ठीक है। जो आपके कलर्स होते हैं ऑफ द थिन फिल्म, जब आप कोई भी शॉप लेके चलते तो किस तरीके से दिखाता है, हमने वो लिया था। अब हम जो करने जा रहे हैं वो करने जाने जा रहे हैं Non-Reflecting Film। आज हम करने जा रहे हैं Non-Reflecting Films। अब आप ये सोच रहे होंगे कि अब ये नॉन रिफ्लेक्टिंग, रिफ्लेक्टिंग फिल्म क्यों, क्या कर रहे हैं हम इसके अंदर, राइट। आपने ये देखा होगा कि जब हम किसी भी चीज़ में से देख रहे थे, एक आपने थिन, अ, लिया हुआ था फिल्म, ठीक है, थिन फिल्म जिसकी थिकनेस आपकी कितनी थी, प्रॉपर टी थी, तो आप इसके अंदर से इस तरीके से इंसिडेंट करवा रहे थे, यहाँ से आपको मिल रही थी, फिर उसके बाद ये ऐसे जा रही थी, फिर ट्रांसमिट हो रही थी, फिर ये रिफ्लेक्ट कर रही, रिफ्लेक्ट कर रही थी, फिर ये यहाँ से रिफ्रैक्ट कर रही थी, फिर ये दोबारा से रिफ्लेक्ट कर रही थी, यहाँ से ट्रांसमिट हो रही थी। तो आप जब यहाँ से किसी चीज़ को देख रहे हो तो ऊपर वाली चीज़ को बंद कोई कर सकते हैं, हाँ, कि वो रिफ्लेक्शन ना हो, वो तो होगा ही वहाँ पे, है ना, क्योंकि कोई चीज़ इस तरीके से जा रही है इसके अंदर से, तो ये रिफ्लेक्शन का फिनोमिना तो वहाँ पे होगा ही होगा। तो अगर मेरे को ये चाहिए कि सारा का सारा मेरे को जो मटेरियल मिले वो ट्रांसमिट होके यहाँ पे, वो मैं यहाँ से देखूँ तो सारी चीज़ मुझे यहीं मिल जाए, वो कोई भी चीज़ हमारे ऊपर रिफ्लेक्ट ना करे, तो हमें उसके अंदर क्या करना पड़ेगा, एक और यहाँ पे किसी मटेरियल की कोटिंग करनी पड़ेगी। वो कोटिंग इसलिए करनी पड़ेगी ताकि ये जो रिफ्लेक्टेड वाली लाइट थी वो नीचे ना आए, सारी की सारी मेरी कैसी हो जाए, ट्रांसमिट हो जाए। तो इस फिनोमिना को हम क्या, ये जो आप थिन फिल्म जो इसके ऊपर लगा रहे हो ताकि ये इसको रिड्यूस कर सको आप Reflectivity को, उसको हम क्या बोलते हैं, Non-Reflecting Film बोलते हैं। और इस प्रोसेस को जिसके अंदर आप रिड्यूस कर रहे हो उसको बोलते हैं Blooming, ठीक है। तो अभी जितना बताया है मैंने पहले उसको लिख लीजिए।
The phenomenon of interference of light in thin films can be utilized to reduce reflectivity of surface of lenses and glass slabs. ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक और मटेरियल की कोटिंग कर देते हैं उसके ऊपर सरफेस पे। ठीक है, तो for this a thin layer of a transparent material is coated on the surface of lenses and slabs. तो इस टाइप की जो आप देखो, जो हम थिन फिल्म इसके सरफेस के ऊपर लगा रहे हैं ताकि Reflectivity को रिड्यूस किया जा सके, उस थिन फिल्म को क्या बोलते हैं, Non-Reflecting Film बोलते हैं। This <clears throat> thin coating is called a non-reflecting film. ठीक है, अब अगर देखो इस तरीके का मैं कुछ बना रही हूँ तो प्रॉपर वे से हमें उसके लिए कि भाई थिकनेस कितनी लें, कितनी क्या चीज़ इसकी करें, जो आप इसके अंदर कोटिंग कर रहे हो वो काम भी तो इसके अंदर करना पड़ेगा ना, हमें निकालनी पड़ेगी इस Non-Reflecting Film की थिकनेस कि ये कितनी होनी चाहिए ताकि कोई लाइट हमारी जो है वो यहाँ से रिफ्लेक्ट ना करे। तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ, इसके लिए मैं इसी तरीके से एक स्लैब ले लेती हूँ मेरी, ठीक है, ये जो नीचे वाली है फिल्म है, इस तरीके से मैंने इसको स्लैब ले लिया और इसके ऊपर मैंने अपनी एक थिन फिल्म कॉट कर दी। ठीक है, तो अब मैंने क्या किया, इसको सपोज मैंने नाम दे दिया ए बी, ये हो गया मेरा सी डी, और ये सी डी ई एफ के ऊपर मैंने ये क्या लगा दी, मेरी आपकी फिल्म लगा दी। तो ये तो मैंने क्या दिया कि ये मेरी स्लैब है और ये मेरी फिल्म है और ये मेरा क्या हो गया, ऊपर का सराउंडिंग हो गया। ठीक है, ये मैंने सराउंडिंग मान लिया। अब क्या हुआ, एक लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट होगी। अगर इंसिडेंट होगी तो आप सबको पता है एक पार्ट तो इसका रिफ्लेक्ट होगा और एक क्या होगा, यहाँ पे ट्रांसमिट होगा। अब ये जो ट्रांसमिट हुआ है वो इस सरफेस के ऊपर तो वो हो रहा है, आपका इंसिडेंट हो रहा है, तो इंसिडेंट होके एक तो आपका यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगा और एक रिफ्रैक्ट हो जाएगा। और अब मैं यहाँ से इस आई पे से इस, इस पोर्शन को देख रही हूँ कि भाई, क्योंकि एक बार तो आपको इसके लिए निकालना पड़ेगा, तो इसकी खुद की थिकनेस कितनी है ये निकाल लेते हैं। तो इसके लिए मैं इसकी Reflectivity को ये देख लेती हूँ कि ये कितनी होनी चाहिए, तो उसको अगर हटा देंगे तो उसकी ये जो होएगी वो हमारी फिर रिफ्लेक्टिंग Non-Reflecting surface हो जाएगा इसको रिड्यूस करने के लिए। समझ में आया आपको? ठीक है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, यहाँ से एक रे मान लेते हैं और एक मैंने ये ए बी सी डी मैंने एक आपकी ग्लास स्लैब ली है, इसके ऊपर ये फिल्म ले ली है मैंने, ठीक है, और मैंने आगे जो है वो सराउंडिंग लिया है और जो इंसिडेंट करी है मैंने वो ओ ए रे आपकी करी है, ठीक है। क्या की है आपकी, एक ओ ए रे ली है मैंने, ये ओ पॉइंट हो गया और ये ए पॉइंट हो गया है, ठीक है। तो अभी जितना बताया है एक बार उसको नोट डाउन कर लीजिए आप। क्या लिखोगे, consider a glass slab A B C D with a thin layer C D E F of some other transparent material. और हम इनका क्या करते हैं, Refractive Index भी कंसिडर कर लेते हैं। तो अगर ये स्लैब है तो म्यू एस इसका हो जाएगा, ये फिल्म है तो म्यू एफ इसका हो जाएगा, ये सराउंडिंग है तो म्यू एस ओ हम ले चुके, इसको मैं म्यू आई से कंसिडर कर लेती हूँ, ठीक है। तो ये लिख दूंगी मैं यहाँ पे कि let, let mu S, mu F and mu I be the refractive index of किस किस का, स्लैब का, फिल्म का और आई अपने सराउंडिंग बोला है, सराउंडिंग का, ठीक है। अब आपने क्या की बेटा, ओ ए एक रे जो है वो इस सरफेस के ऊपर फॉल करवा दिया, ठीक है। तो आपने क्या किया कि जिसका Refractive Index म्यू आई था उस फिल्म के ऊपर आपने ओ ए को इंसिडेंट करवाया। जैसे ही आपने ओ ए को इंसिडेंट करवाया तो वो क्या हुआ, ओ ए को इस पॉइंट पे इंसिडेंट करवाया था तो ए डी क्या हुआ मेरा यहाँ से रिफ्लेक्ट हो गया, ये डी पॉइंट है, क्या है ये डी पॉइंट, ठीक है। ये क्या है, ए है, ठीक है, ये क्या है, ए पॉइंट है, ठीक है। इसको मैं बी मान लेती हूँ, इसको मैं एच मान लेती हूँ और इसको मैं सी मान लेती हूँ, ठीक है। अब अच्छा सी माना हुआ है मैंने, तो इसको कोई और नाम दे दो, ठीक है, इसको कोई और नाम दे दो, इसको कैपिटल सी बोल दो, इसको स्मॉल ले रहे हो ये सारे, इसको स्मॉल सी नाम दे दो, small A small A small B small C small D और ई स्मॉल एफ, ठीक है। ये मैं कैपिटल ले रही हूँ, देखो बेटा O A B H C D, ये कैपिटल है, ठीक है। इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। तो आप इसके अंदर कहोगे कि ओ ए रे को आपने इंसिडेंट किया है, तो a ray O A of light traveling in a in medium of refractive index mu i is incident on film. और अगर ये हमारी इसके ऊपर इंसिडेंट हो रही है, इसके ऊपर फिल्म के ऊपर, तो ये अगर इंसिडेंट हो रही है तो ए डी पार्ट अपना क्या हो रहा है, पार्शियली रिफ्लेक्ट हो रहा है, और ए बी पार्ट क्या हो रहा है, पार्शियली रिफ्रैक्ट हो रहा है। Then ये जो रे है आपकी, then the ray O A is partially reflected along, किसके बेटा रिफ्लेक्ट किसके अलोंग हो रही है, A D, and partially refracted, refract किसके अलोंग हो रही है, A B, refract along A B, ठीक है, ए बी के अलोंग ही हो रही है। और आपको पता है फिर ए बी के बाद वो ये वाला पाथ भी फॉलो कर रहा था, तो आप सीधा बोल सकते हो कि जो ये ए बी है वो आपका बी ए बी एच वाला पाथ जो है वो फॉलो कर रहा है। उसके बाद ए डी और एच सी जो लाइट आ रही है वो आपकी रिफ्लेक्शन की वजह से क्या कर रहा है, सुपर इम्पोज कर रहा है एक दूसरे के बाद, और ताकि वो इंटरफेरेंस पैटर्न दे सके हमारी आईज तक, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे a part of ray AB then goes along AH या AHC, सीधा बी एच सी के अलोंग जा रहा है, सॉरी बी एच सी, ठीक है, B H C and the rays AD, कितनी, two rays AD and HC superimpose to produce interference effects on eyes, ठीक है, ताकि आईज के ऊपर हमारे इंटरफेरेंस इफेक्ट आ जाए, इसलिए हमने इसको ये किया है। अब हमारा मेन काम आएगा इसकी थिकनेस निकालने के लिए, तो मैं पेज को टर्न कर लेती हूँ एक बारी, ठीक है, वेट करो।
तो चलिए मैंने टर्न कर लिया है और इसको ड्रॉ किया है। देखो यहाँ इसको इसलिए ड्रॉ किया ताकि बार बार टर्न ना करना पड़े अपने को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या किया मैंने, आ, मैंने इसका म्यू एस माना हुआ था और इसका Refractive Index mu F और इसका म्यू आई Refractive Index था, और हम इस तरीके से लेके चल रहे हैं Refractive Index की जो हमारा ये वाला था स्लैब का, ठीक है, ये हमारा स्लैब का ज़्यादा है, फिल्म का उससे कम है, उसका भी उससे कम है। और आपको पता है जिसका Refractive Index ज़्यादा होता है वो आपका डेंसर मीडियम होता है। इसका मतलब म्यू आई से ज़्यादा किसका है, म्यू एफ का। तो म्यू आई के कॉरस्पॉन्डिंग ये क्या है, डेंसर है। और फिर ये भी क्या हो गया, एक तरह से डेंसर मीडियम ही हो गया। तो ये भी डेंसर मीडियम है, ये भी डेंसर मीडियम है इसके लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे कहोगे कि लेट टी बी, और ये जो हमारी फिल्म है इसकी थिकनेस टी है जो हमें फाइंड आउट करनी है। Let T be the thickness of film C D E F and जो Refractive Index है स्लैब का वो मेरी फिल्म से ज़्यादा है और फिल्म का मेरे सराउंडिंग से ज़्यादा है। अब आपको तो पता ही है, आपने एक नाम पढ़ा होगा स्टॉक्स ट्रीटमेंट, आपके लास्ट सेम के अंदर था। स्टॉक्स ट्रीटमेंट के अंदर ये कहा गया था कि जब कोई भी लाइट अपनी रिफ्रैक्ट डेंसर मीडियम से रिफ्रैक्ट होती है तो वहाँ पे पाई का चेंज आता है। अगर मैं यहीं से ही करती तो खाली पाई का आ जाता, लेकिन ये फिर दोबारा यहाँ से जाके फिर रिफ्रैक्ट हो रहा है तो पाई माइनस में पाई कर देंगे। तो यानी कि यहाँ पे आने के लिए इन दोनों के अंदर जीरो का फेज डिफरेंस हुआ, क्योंकि ये एक बार यहाँ से फिर दोबारा से रिफ्लेक्ट हो गया, जबकि इसके लिए ये भी कैसा था, डेंसर मीडियम था, राइट। देखो एक बारी ये यहाँ से डेंसर और फिर दोबारा से उसके अंदर से रिफ्लेक्ट हुआ है, फिर ये यहाँ से इसके लिए हुआ तो ये यहाँ तो ये रेयर से डेंसर में आ गई, ठीक है, फिर ये दोबारा से यहाँ से यहाँ गया है। देखो ध्यान से सुनो कि जब कोई भी लाइट वेव आपकी रिफ्लेक्ट होती है किसी भी डेंसर मीडियम से, ठीक है, ये आपका रेयर मीडियम है, ये आपका डेंसर मीडियम है, इससे रिफ्लेक्ट हो गई, फिर ये रेयर है और ये डेंसर हो गया, इससे रिफ्लेक्ट हो गई, लेकिन ये फिर क्या हो गया, इसके लिए ये डेंसर था, ये रेयर है, ये डेंसर से फिर रेयर के अंदर चला गया, तो ये पाई जब डेंसर से आपका रिफ्लेक्ट हुआ था इसके लिए, तो ये तो रेयर से डेंसर, डेंसर से रिफ्लेक्ट उसमें गया था, ठीक है, लेकिन इसके लिए तो ये बैक जाके रिफ्लेक्ट हुई है, तो ये दोनों एंगल किसके अंदर हो गए आपका, ये प्लस पाई में और ये माइनस पाई में, तो दोनों के लिए अगर देखूं तो फेस आपका कितने का चेंज का आ गया, पाई माइनस पाई का आ गया, ठीक है, यानी कि ज़ीरो आपका फेज डिफरेंस इसके अंदर आया है। तो आप ये कहोगे कि इसके उससे तो मैंने आपका नाम इसलिए बताया है ताकि आपको समझ में आ जाए कि पाई का फेज डिफरेंस इस वजह से आता है, स्टॉक्स ट्रीटमेंट की वजह से, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे कि then both Reflections at point A and B are from denser medium, then due to these two reflection net phase difference कितना आ जाएगा बेटा, यहाँ पे फेज चेंज कितना आ जाएगा, पाई माइनस पाई का, यानी कि जीरो का, ठीक है। वहाँ पे कोई आपका फेज डिफरेंस नहीं आएगा। तो अगर फेज डिफरेंस नहीं आ रहा तो जो आपका पूरा का सॉरी ये जो फेज चेंज है आपका कोई भी फेज चेंज नहीं हो रहा है यहाँ पे। तो जब आपने थिन फिल्म के उसमें पार्ट वो निकाला था डेल्टा पाथ डिफरेंस के उसमें, तो वो आपका कितना हो जाएगा, देन नेट पाथ डिफरेंस आपका कितना हो जाएगा, two mu T cos of R, ठीक है। अब ये तो इतना आ गया, लेकिन अब हमें ये पता है कि इसके अंदर आर तो अपना क्या है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, और म्यू ये हो गया, ठीक है। तो अब ये कहता है म्यू को खोल दो, म्यू को तो खोल ही सकते हैं, कहाँ से इसके अंदर जा रहा है, डेंसर से उसमें जा रहा है, ठीक है। तो इसके लिए जा रहा है तो डेंसर से वो रिफ्लेक्ट हुई है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो ये म्यू हुआ ये कितना हो गया आपका फिल्म अपॉन में कितना हो जाएगा आपका इंसिडेंस के लिए, सॉरी ये अपना सराउंडिंग के लिए, मैं यहाँ पे गलत तो नहीं बोल गई, ध्यान देना बच्चों। आ, मतलब जो डेंसर से रेयर की उसमें से डेंसर से रिफ्लेक्ट करता है, तो ये इसके लिए ये डेंसर था तो इससे रिफ्लेक्ट होके फिर ये दोबारा से यहाँ पे जा रहा है, तो ये भी चीज़ ध्यान में देना कि वो किस तरीके से होके जा रहा है, ठीक है। दो बारी कर रहे हैं तीन उसके ऊपर, तो उस वजह से मैंने इसको यहाँ पे माइनस पाई का लिया है, उसको चेंज करना, ठीक है, एक बार ध्यान से देखना उसको, ठीक है। अब देखो ये यहाँ पे अगर इस तरीके से है तो जो हमारा पाथ डिफरेंस है वो कितना हो जाएगा हमारा टू म्यू एफ बाई आपका सराउंडिंग का इंटू में टी कॉस ऑफ आर। अब आपने ये, अगर मैं ये कह दूं कि भाई जैसे ये सराउंडिंग से आ रही है तो एयर है, एयर के लिए तो जो Refractive Index होता है फॉर एयर ये कितना हो जाएगा, वन ही हो जाएगा। तो जो पाथ डिफरेंस था वो टू म्यू एफ इंटू में टी कॉस ऑफ आर के ही इक्वल हो जाएगा, ठीक है। और अगर मैं ये मान लूँ कि मेरे जो ये लाइट थी ये मैंने पर्टिकुलर किसी एंगल से नहीं कर रखी फॉल, ये मैंने सीधी नॉर्मली फॉल कर दी। अगर मैं किसी भी चीज़ के ऊपर नॉर्मली इसके ऊपर फॉल करवा रही हूँ तो इसका मतलब ना वहाँ पे आई है ना वहाँ पे आर है। अगर आर नहीं है तो आर जीरो हो गया, आर जीरो हो गया तो आर जीरो तो कॉस जीरो कितना हो गया, वन हो गया। तो इसका मतलब कि अगर मैं ये कह दूं कि for normal incidence angle of incidence and reflection are zero, तो कॉस जीरो किसके इक्वल हो जाएगा, वन, तो पाथ डिफरेंस अपना टू म्यू एफ टी के ही इक्वल आ जाएगा, ठीक है। और ये कहता है कि अगर ये डिस्ट्रक्टिवली इंटरफेयर कर रहे होते तो डिस्ट्रक्टिवली इंटरफेयर के लिए हमें इसका फॉर्मूला भी पता है कि then as ray A D and H C as नहीं when ray A D and H C interfere destructively, तो डिस्ट्रक्टिवली के केस के अंदर पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला हमें पता ही है, टू एन प्लस में one lambda naught by two, ठीक है। तो ये कहता है कि ये इसके इक्वल हो जाएगा। तो अगर हम मिनिमम पाथ डिफरेंस लेके चलें इसके लिए, ठीक है, मिनिमम पाथ डिफरेंस के लिए हम लेके चलें तो उसके लिए एन की वैल्यू को, क्योंकि हम यहाँ पे एन की वैल्यू को जीरो लेके चलते हैं, जीरो से स्टार्ट करते हैं, तो for minimum path difference, minimum path difference के लिए हम एन को जीरो कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पे एन की वैल्यू जो है वो zero one two three and so on जाती है। तो मिनिमम के लिए मैं जीरो ही ले लेती हूँ। अगर जीरो ले लिया तो यहाँ पे आपका जो पाथ डिफरेंस है बच्चा वो कितना आ जाएगा, lambda by two, lambda naught by two के ही इक्वल आ जाएगा, ठीक है। अब ये डिस्ट्रक्टिवली का पाथ डिफरेंस है और जो हमारा पाथ डिफरेंस ऊपर आया था कि नॉर्मल इंसिडेंस करते हैं और इसके अकॉर्डिंग हमने निकाला था वो ये आया था। जब दोनों ही पाथ डिफरेंसेस का मतलब दोनों की वैल्यू भी इक्वल है, अगर दोनों की वैल्यू इक्वल है तो इसका मतलब तो क्या हुआ, टू म्यू एफ टी किसके इक्वल आ जाएगा, लैम्डा नॉट बाई टू के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। ये कहता है कि ये तो इसके लिए भाई ओरिजिनल जो अपनी आ रही थी उसकी वजह से ये लैम्डा का वो दिखा रहा था, लेकिन अगर मैं अब लैम्डा एफ भी मान लूँ कि जो मेरी लाइट थी की वेवलेंथ है लैम्डा एफ जो हमारी मेटी फिल्म के उस पर जा रही है, तो उससे रिलेटेड अगर मैं इसको करूँ तो अपना क्या फॉर्मूला आएगा, हमें वो निकालना है हाँ, ठीक है। तो एक बार मैं पेज टर्न कर लेती हूँ। तो देखो हम ये कह रहे हैं कि if lambda F is wavelength of light in material of film, then it is related to lambda naught as, किस तरीके से कि lambda F by lambda naught किसके इक्वल हो जाएगा, mu I by mu F के, क्योंकि लाइट इंसिडेंट जो कर रहे हैं और जो हमारी ये लैम्डा नॉट था इसके अकॉर्डिंग बता रही हूँ मैं, तो ये कितना हो जाएगा हमारा mu I by mu F के, और ये क्योंकि एयर का ही है तो ये पूरा का पूरा म्यू एफ के इक्वल हो जाएगा। तो यानी कि मेरे को तो यहाँ पे अगर निकालना चाहूँ तो या तो भाई लैम्डा नॉट को इसकी फॉर्म में रख दो या फिर म्यू नॉट को इसकी फॉर्म में रख दो, तो आपके ऊपर डिपेंड है। तो मैं एक काम करती हूँ, यहाँ से ये निकाल सकती हूँ कि जो हमारे पास वैल्यू आएगी यहाँ से वो कितनी आएगी, lambda naught by two ये किसके इक्वल होगी, mu F lambda F by two. मैं इसको यहाँ लेके चली गई और इसको यहाँ लेके चली गई, ये टू से दोनों साइड आपके मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अगर ये इस, मैंने इसको क्यों किया, क्योंकि मेरे को अब, क्योंकि जो हमारे पास ऊपर फॉर्मूला था वो किसके लिए था, ऊपर आपने ध्यान दिया होगा two mu F T is equal to lambda naught by two के लिए आया हुआ है, तो मैंने इसीलिए यहाँ से टू टू इसलिए कर दिया ताकि मैं डायरेक्ट पुट कर सकूँ, अदरवाइज़ आप यहाँ से लैम्डा एफ और म्यू एफ की वैल्यू को भी यहाँ पे पुट कर सकते थे। अगर ये पुट कर दोगे तो ये इक्वेशन, अगर मैं ये इसके अंदर पुट कर दूँ तो ये two mu F T is equal to mu F lambda F by two के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपने देखा हो, अगर यहाँ से मतलब जैसे ये लेके चलें तो म्यू एफ से म्यू एफ आप कैंसिल आउट कर सकते हो और थिकनेस किसके इक्वल हो जाएगा, लैम्डा एफ बाई फोर के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। किसके इक्वल हो जाएगा, लैम्डा एफ बाई फोर के। लेकिन एक तरह से देखें हम तो अगर हमें ये दिया हुआ है फिल्म की, अगर ये दे हमें तो फिल्म के इतने इंसिडेंट होती है तब आपकी ये वेवलेंथ आती है, हम यही कह रहे थे ना, अगर ये दी हुई है तो ठीक है, अदरवाइज हमें ये भी पता है कि लैम्डा एफ को मैं क्या पुट कर सकती हूँ, यहाँ से लैम्डा एफ की वैल्यू निकालूँ तो ये कितनी हो जाएगी, lambda naught by mu F के इक्वल आ जाएगा। किसके लिए आ जाएगा, lambda F by mu naught के भी इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो अगर ये इस तरीके से अपने पास आ जाता है तो हम इस फॉर्मूले को ये भी लिख सकते हैं क्या, lambda naught by four mu F, ठीक है। तो ये अपनी क्या हो जाएगी बेटा, जब हम नॉन रिफ्लेक्ट मतलब रिफ्लेक्ट नॉन रिफ्लेक्टिंग अगर वो करना चाहें हम किसी भी उसको, तो हमें जो थिन फिल्म हम ऊपर लेके चल रहे हैं उसकी थिकनेस कितनी आनी चाहिए, इतनी आनी चाहिए, ठीक है। तो ये क्या लिखेंगे कि it is clear that if the thickness of film is lambda f by 4, then there will be no reflected beam of light in the medium, ठीक है, from which it was incident. And, uh, जो अपनी फिल्म है जिसकी हमने निकाली है, ये फिल्म किसकी तरह बिहेव करने लग जाएगी, Non-Reflecting Film की तरह। And such film will act as non reflecting film. अब अगर आपसे ये कह दिया जाए कि ये जो आप Non-Reflecting Film लेके चल रहे हो भैया, इसका Refractive Index भी निकाल दो, इसका Refractive Index भी निकाल दो, तो हमें क्या करना पड़ेगा बच्चे, इसका Refractive Index भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो आप नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए, Refractive Index of the Non-Reflecting Film. हम क्या कर रहे हैं, इसको दोबारा लिख देती हूँ, Refractive Index of Non-Reflecting Film, ठीक है। इसके लिए बच्चे ध्यान दो, आपने कभी फॉर्मूला पढ़ा होगा कि अगर हम कोई भी रिफ्लेक्टेड, अगर कोई बीम रिफ्लेक्ट कर रही है या रिफ्लेक्ट करती है तो उसका एम्पलीट्यूड आता है, ठीक है। तो अगर अभी नहीं आया है तो आप फाइनल ईयर में इसको डेफिनेटली पढ़ोगे, जब फिफ्थ सेमेस्टर में जब आप स्क्रॉडिंजर इक्वेशन के बाद अब एम्पलीट्यूड रिफ्लेक्टिंग और ट्रांसमिशन की बात करोगे, कोई रे अगर किसी बैरियर में से जाता है तो किस अकॉर्डिंग आता है, तो वहाँ आप इसको देख सकते हो। अभी हम फिल्म की बात कर रहे हैं तो ये हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी के बेसिस पे इनका फॉर्मूला ऑलरेडी डराइव किया हुआ है, तो आपको वो करने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे डायरेक्टली उसको यूज़ करोगे, ठीक है। तो आप लिखोगे on the basis of electromagnetic theory the amplitude of reflected and transmitted beam at face EF of film. जो हमने EF वो लिया ना, ये वाला देखो, यहाँ पे हमने पीछे लिया था ना EF, ये देखो यहाँ से भी देख सकते हो EF वाला, ठीक है। तो EF of the film ये कितना आ गया आपका EF of the film. तो ये रिफ्लेक्टिंग और ट्रांसमिशन आपको एम्पलीट्यूड बताना है, तो रिफ्लेक्टेड होता है म्यू आई माइनस में म्यू एफ अपॉन में म्यू आई प्लस में म्यू एफ, और यहाँ पे हमारा जो ओरिजिनल का एम्पलीट्यूड होता है ए आई, ठीक है, इंसिडेंट जो लाइट आ रही है सराउंडिंग से वो, और ट्रांसमिशन का जो होगा वो कितना हो जाएगा हमारा two mu I divided by mu I plus में म्यू एफ और इंसिडेंट वाले का, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको बता सकते हैं। ये क्या है, इंसिडेंट बीम का ये हो जाएगा, ये रिफ्लेक्टेड का और ट्रांसमिटेड का, ठीक है। अब हम मेन हमारा जो रिफ्लेक्टेड और ट्रांसमिटेड है वन टू उसमें रे में, क्योंकि ये दो बारी हो रही है, एक ऊपर वाले सरफेस से और यहाँ से भी हो रही थी, ट्रांसमिट होके फिर यहाँ से जा रही थी, तो उसका फॉर्मूला कैसे होगा वो अब लिख लीजिए। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे कि where A I is Amplitude of incident beam and coefficient of reflection and transmission are कितने हो जाएंगे, आर, आर वन और आप टी वन निकाल सकते हो यहाँ से फर्स्ट वाले के उसमें से ए आई बाई ए आई, इन दोनों को कर देंगे तो ये एम्पलीट्यूड का वो होएगा, तो उसको रिफ्लेक्टेड, अ, उसका वो बोल देंगे कोफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन, और जो tra-, amplitude of transmission को इंसिडेंट के साथ कर दूंगी तो ये आ जाएगा। अभी कहता है अगर इसको यहाँ कर दिया तो आर वन की वैल्यू बेटा ये यहाँ आ गया तो ये कितना हो जाएगा, म्यू आई माइनस में mu F divided by mu I plus में म्यू एफ, और ट्रांसमिशन का निकालूंगी ट्रांसमिटेड लाइट का तो इसको नीचे ले जाऊंगी तो ये automatically two mu I by में म्यू आई प्लस में म्यू एफ के इक्वल ही हो जाएगा, ठीक है। अगर हम सी डी के फेस पे निकालें, अभी तो जैसे ये मैंने फिल्म ली थी, ये मेरी सी डी ई एफ था, ठीक है, अभी तो इसका बताया है, इस पे से भी तो वो रिफ्लेक्शन और कॉफिशिएंट दिखाएगा, तो आप यूँ कहोगे कि similarly for coefficient of reflection and transmission on face, कौन सा, कौन सा फेस, सी डी वाला फेस, तो are to की वैल्यू यहाँ से कितनी हो जाएगी, म्यू एफ माइनस में म्यू एस, वहाँ पे उसके सर फिल्म और सराउंडिंग ली, वो ली जाएगी ना स्लैब, तो ये म्यू एफ प्लस में म्यू एस हो जाएगी। और इस तरीके से हमारे पास अगर मैं ट्रांसमिशन सेकंड वाले का देखूँ तो वो two mu F divided by कितना हो जाएगा, म्यू एफ प्लस में म्यू एस के इक्वल हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, क्योंकि आपको ये पता है देखो कि जो इंटरफेरेंस है रिफ्लेक्टेड के उसमें वो आपकी कम्प्लीटली डिस्ट्रक्टिव है, तो जो रिफ्लेक्टेड लाइट है आपकी वो आपकी कम्प्लीटली एब्सेंट होनी चाहिए, तो यानी कि इनकी एम्पलीट्यूड क्या होनी चाहिए, इक्वल होने चाहिए, तभी वो सब्ट्रैक्ट में जाएंगे तो दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है। तो अगर वो एक दूसरे के इक्वल होने चाहिए, इसका मतलब ये जो आपके दोनों की दोनों थे रिफ्लेक्टेड वाले, ये इक्वल होने चाहिए, तभी वो कैंसिल आउट करेंगे, ठीक है। तो हम इन दोनों को इक्वल करना है। तो देखो मैं यही कह रही थी ना कि ये आपस में क्या होनी चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करोगे तो वहाँ से आपको फिल्म का Refractive Index मिल जाएगा। सॉल्व करोगे जब कुछ कटे पिटेगा तो आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ये आपका Refractive Index इसके इक्वल आ जाएगा वहाँ पे, ठीक है। और अगर मैं ये लेके चलूँ कि वो जो इंसिडेंट हो रही थी किसी उस पर फिल्म के ऊपर, ई, ये सी डी ई एफ के ऊपर, ये अपनी एयर में से हो रही थी, तो एयर का Refractive Index कितना हो गया, वन। तो यहाँ पे जो अपना फिल्म का Refractive Index है वो आपका म्यू एस के ही स्क्वायर रूट के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको अब ये बोला जाए कि, अ, तो मैंने आपको बता ही दिया कि जो रिड्यू-, Reflectivity को रिड्यूस करने के लिए जो थिन फिल्म को लगाने की जो टेक्निक होती है उसको Blooming बोलते हैं। लिखूं, लिख देती हूँ मैं यहाँ पे, The technique of reducing reflectivity by coating a thin layer of non-reflecting film is blooming. और अगर आपको ये कहा जाए कि हम क्या इस किसी उससे हम जो Reflectivity है किसी सरफेस की उसको इंक्रीज़ भी कर सकते हैं, तो ये भी बेटा पॉसिबल है। द रिवर्स, तो ये तो हम इसको रिड्यूस करने की प्रोसेस को Blooming बोल रहे थे, तो इसकी reverse process is also true, that is we can increase क्या इंक्रीज कर सकते हैं, Reflectivity ऑफ सरफेस। कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, अगर हम जो थिन फिल्म ले रहे हैं उसका Refractive Index मोर कर दे देन द ग्लास, ठीक है। If refractive index of film is greater than refractive index of slab या ग्लास, आप कुछ भी बोल सकते हो। अगर ये अपना ज़्यादा हो गया तो वहाँ पे जो Reflectivity है वो आपकी ज़्यादा मिल जाएगी, अदरवाइज आपको कम मिलेगी, ठीक है। Thank you for watching this video. बेटा ये पूरा टॉपिक कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट टॉपिक हम करेंगे classification of fringes in thin film. Thank you for watching this video.